राजा होगा सेनेट का राजा या साधिक संजरानी बनेंगे शेहनशा बस चार बज़े का इंतिजार मुतहदा ओपोजीशन अपने अपने डेपटी भी सामने ले आए सलीमान विवारा और उस्मान काकड में सक्त जंग हो गई आई टेक इस अपोजिनिटी तो फार्मली विलकम यू तो दी सेनेट अपकस्तान वावन अरकान ने शेरवानिया पहन ली हलफ भी उठा लिया कसमे भी खा ली वादे भी कर लिए मैच संसनी खेज होगा उतहिदा पोजिशन ने उनसट और हकूमत ने बावन स्कोर का दावा कर दिया खुपिया राई शुमानी में बाजी पलट भी सकती है बलोचिस्तान के अवाम का हक नहीं बारेंगे चेर्मेंट सैनेट यहां से होना चाहिए हम सच के साथ हैं MQM के अरकीन ने सादिक संजरानी को वोट देने का एलान कर दिया मुतहदार अकीन की वजिरेला बलोचिस्तान के साथ प्रेस कांफरेस अब्दु कदूस बजिन्चो का MQM को थेंक यू आसिफ जरदारी से एक्तिलाफ है पिपल्स पार्टी के साथ नहीं चल सकते MQM ने डेप्टी चेर्मेन के लिए सलीम मांडी वाला को वोट ना देने का एलान कर दिया खालिद मकबूल सदीकी कहते हैं सिन्ध की तबाही की जीमदार पिपल्स पार्टी है फाता के आठ और MQM के पांच और अकिन वियाई पीज हुकूमत और अपोजिशन ने अलग अलग वादे कर लिए मौलाना फजलुरह्मान का की मुलाकाते हार्स ट्रेडिंग की फिर गुच MMA का इजलास बे नतीजा खत्म मौलाना फजलुरह्मान को चेर्मेन बनाने पर इतिफाक ना हो सका इजलास दुबारा बलाने की तजवीज सेनिशर सराजल अखत हाट पेवरिट हो सकते हैं सैनिट इलेक्शन में बिचने वालों का सुराग मिल गया पीटी आई ने खोज लगा लिया बाग्यों को आएंदा टिकेट ना देने का फैसला शोकत यूसफ दई बोले तीन अराकीम के ना होने से शिकस्त हुई सत्रा नामों का पता लगा लिया अमाम काबा की पार्लिमेंट हाउ सामद स्पीकर आया साधिक और अराकीम से मुलाकाट अमत मुसलिमा को दरपेश मसाइल पर घृतगू अमाम काबा शेक सालिबिन मुहम्मद इबराहीम बोले पाकिस्तान अमत मुसलिमा का अहम रुकन है हमें मुतहिद होकर दुश्मरों का मकाबला करना होगा फिर तोहीने अदालत फिर फंस गए निहाल हाश्मी पर 26 मार्च को फर्दे जर्म लगेगी मैंने कब कहा मेरे बच्चे भूके मर जाएंगे सुप्रीम कोर्ट की इज़त की खातिर जेल गया निहाल हाश्मी हम कब तक आपके इहसान का बोज उठाएंगे अदालत का जवाब I'm so sorry अब वक्त गुजर गया आपको मौकी नहीं मिल सकती सुप्रीम कोर्ट का शाहिद मसूद को साफ जवाब पैमरा बताए शाहिद मसूद का प्रोग्राम कितनी देर तक बंद रह सकता है सुप्रीम कोर्ट ने रिपोर्ट मांगी ऐसे दुस्तूर को सुभे बेनूर को मैं नहीं मानता आमिरों के सामने आवास बुलंद करने वाले हबीब चालिब की आज बाइस में बरसी मनाई जा रही है जिन्दगी भर अवाम के मसाइल और ख्यालात के तर्जमानी की भला लोग कैसे बुला सकते है कराची के अलाके हब बेला के करीब बोच और कार में तसादूं चेह अपराच जांभाक बारा जखनी खाल सालस बेला की तहसील बेला से पच्चास किलो मीचर दूर आर सी जी शाहरा पर पेश आया मसाफिर बच्ट कराची से कोईटा जा रही थी और एक्शन ट्रैजिडी और फिल्मी अंदास में विक्टरी पाकिस्तान सूपर ली का हर मैच सूपर शेहरी लाहोर कलंदर ने कराची किंग्स को सूपर ओवर में हरा दिया बांडरी लाइम पर कैच गिराना नुकसान दे साबित हुआ छक्टे ने पांसा पलट गिया असलाम अलेकुम रॉयल नियूस के साथ मैं हूँ वकास बलाना और मैहू कनीस फातिमा बुलेटिन का आगास करते हुए आपको बताएं के राजा होगा सैनिट का राजा या फिर सादिक संडरानी बनेंगे शेहन शाह बस चार बजे का इंतिजार मुतहदा ओपोजेशन अपने डेपिटी भी सामने ले आए सलीम मानवी वाला और उस्मान काकड में सक्त जंग छेड़ गई आपको आहम खबर से अगाह करें आपको बताएं के राजा होगा सैनिट का राजा या फिर सादिक संजरानी बनेंगे शेहन शाह बस चार बजे का इंतिजार मुतहदा ओपोजेशन अपने अपने डेपिटी भी सामने ले आए सलीम मानवी वाला और उस्मान काकड में सक्त जंग छिड़ गई आपको बताएं के आज सैनिट इंतखाबात के इलेक्शन का दुबारा से हो रहे हैं और आपको बताएं के कौन बनेगा चेर्मेंट सैनिट और कौन बनेगा डेपिटी चेर्मेंट सैनिट इसका भी आज फैसला हो जाएगा लेकिन इंतजार की गड़िया खत्म होने में अभी वक्त है चुके फैसला होगा चार बजे के गरीब आपको बताएं कि राजा होगा सेनेट का राजा या फिर सादिक संजरानी बनेंगे शेहन शाग चुके फैसले की गड़िया आने वाली है और आज हो जाएगा इंतजार खत्म और बता चल जाएगा कि चेर्मेंट सेनेट कौन होगा और फिर डेपिटी चेर्मेंट सेनेट कौन होगा लेकिन इसके लिए इंतजार करना होगा बस चार पजे तक जबके मुतहदा ओपोजिशन अपने अपने डेपिटी चेर्मिन भी सामने ले आए और सलीमान भीवाला और उस्मान काकड में सक्त जंग भी छिड़ गई है आज आपको बताएं कि राजा होगा सैनिट का राजा या फिर साधिक संजरानी बनेंगे शेहनशाँ इसी हवाले से मज़ीद बात करते हैं इंकरपरसन नवी सती से जी नवी सती आप क्या कहते है कि किसके हक में जाएगा ये फैसिला देखें अब बड़ी दिल्चस्त सूरत आल जो है वो सामने आ चुकी है जिसमें जो मुझेदा अपोजिशन है उसकी अगर हम बात करें तो पीपल्स पार्टी बीस तेरह है पीडियाई के इसके साथ-साथ जो है वो इंडीपेंड़ हैं फाटा से साथ उनके हैं फिर बलोचस्तान से इंडीपेंड़ है छे उनके है और बी एन पी जो है उनका भी एक है जो है वो सोच जो बचार में मुझूद है और वो भी हो सकता है कि दूसरी तरफ चला जाए मुझेदा की तरफ चला जाए और कुछ देर बाद जो है बड़ी एहम जो सूरत आलों सामने आजएगी और अगर जमात इसलामी भी आ जाती है कोई भी एक शक्स आज़ता है उस तरफ दूसरी तरफ तो एक वाज़े पत्री जो है वो सामने नज़र आज़ेगी तो मुस्लम लीग नून के पार अपनी 32 है पांच जो है वो एस पी की है और पी के मैप की पांच है यू आई एफ जो है वो उनके चार है लेकिन अभी कु होगा कि वो मुस्लम लीग नून का साथ देती है नवी सती एमकेम ने भी जो डेपटी चेर्मेन के लिए पीपल्स पार्टी का साथ देने से इंकार कर दिया है क्या कहते है आप इस हवाले से आगे जाके क्या होगा लेकिन अभी कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा लेक कि वो एहम सैसला करने जा रहे हैं कि जे यू आइफ जो है वो क्या अगर वो इस तरफ चले जाती है मुतहदा आपोजिशन की तरफ तो वो एक बहुत बड़ा जो है तचका लगे का मुस्लम लीग नून को भी और इसी तरीके से जमाते इसलामी जो है वो भी अब सोच बज जार में हैं कि वो क्या करने जा रहे हैं तो अभी एकर सूर्पियाला में देखें नंबर गैम की जो जो नंबर गैम बादे नजर आते हैं तो तक वो एंडिपेंडेंट के पाजो है मुतहदा पोजिशन जिसमें पीपर्स पार्टी है जिए जो पीटी आई है और इसके जानात हैं इसके लिए खुफिया राइशमारी के जो तोड़े पहले पीटी आई के जो सुपोर्समें हैं उन्होंने भी एक प्रेस कांफर्स किया और उन्होंने कहा जी कि नंबर गैम जो है वो सिक्स्टी प्लस चली जा चुकी है तो उसमें भी जो साक्यों की दिना स्वा करना होगा कि नवी सकती ये भी बताईएगा कि एम में में का जो इजलास हो रहा था उसमें मौलाना फजल रही ती जो चेर्में सैनिट के लिए आवाज उठाई जा रही थी वो तो उस पर इत्वाक नहीं कर सके और सेनिटर सराज रहाग के इस हावाले से क्या कहेंगे अपना डिप्टी चेर्में के लिए जो है उबताई लेकिन दूरे तरफ ये भी कहा जा रहा है कि वो कभी भी जो मौजूद है उसमान ताकर्ड उनकी जो है फेवर में नहीं आएंगे और वहां पे कुछ ऐसी भी सूर्टियाल सामने आई जिसमें कहा जाए कि अच्चक बिए जान नहीं प्यारा है कि अच्चक रिए जो फार बिए जो है वो उनको वोट देए पीजिए जो नहीं यह तो देखना होगा बहुत शुक्रिया नवीस सती एंकर परसन आप हमें अपना तजिया दे रहे थे आपको बता रहे हैं कि राजा होगा सेनिट का राजा होग बस चार बजे का इंतजार है, मतहिदा अपोजिशन अपने अपने डैप्टी भी सामने ले आए, सलीम मांडी वाला और उस्मान काकड में सक्त जंग होगी, कौन बनेगा चेर्में सैनिट, कौन बनेगा डैप्टी चेर्में सैनिट, मुक्तलिफ जमाते जो हैं, इतहादी जम आते हैं, वो हकुमत के साथ हैं, या अपोजिशन के साथ हैं, इसका फैसला तो तब ही होगा, जब वोट होगा, चार बजे का सब को इंतजार है, राजा होगा, सैनिट का राजा या फिर सादिक संजरानी बने गे शेहनशा, इसका इंतजार है, चार बजे का हम सब को भार था उसके बाद राजार रोऻानी की गुञ़ चुटी मुस्लिली गजनून की जानी को नामजद किया जाने के लिए मुश्वरा दिया गया कि लगा। अब कौन होगा राजा होगा सैनिर्काराजा या सादिक संजरानी होंगे शेहनशाँ बस चार बजे का इंतिजार है इस हवाले से हमारे सौक्ट इंकर परसनल डॉक्टर सजाद बखारी मौजुद है। डॉर्टर साथ बताईएगा कौन होगा राजा होगा या फिर सादिक संजरानी होंगे सादिक संजरानी को वोट देने के लिए तयार हैं लेकिन हम पीफल्स पार्टी के मांडिवाला साथ को जो है वो उसके लिए अमलुमेंट दी तो पर तयार नहीं है किसी हवाले से इजलास भी तलब किया कि आई शेरी रहमान भी इसमें मांडिवाला साथ दीए बिगर अश्कास भी सावाले से सर जोर के पैट गए हैं याद ये मामला जो है वो थोड़ा सा परिशान कुन हो गया आज सुबों की सुरते हाल बारा से एक बज़े तक की जो सुरते हाल थी उसमें हम देख रहे थे कि काफी अपर साथिक संगरानी साथ जो है वो अच्छी पोजिशन पर नजर आ रहा था लेकिन उसके बाद अब ये जो खुपिया रह शमारी है ये एक खतरनाक मरहला है और गेम और बादी जो है वो पलट सकती है लेकिन अवराल अगर हम बात करें तो इस वक्त दो बलुचिस्तान की लोग जो है वो मैदान में है इसके साथिक संगरानी है और उसमान खाकर को इस दी वोट नहीं देना चाते है कि उसका तालुचिस्तान से है तो अगर ये दोनों उसके साथिक संगरानी होते हैं और उसमान खाकर होते हैं तो बलुचिस्तान के लिए बड़ी एक अच्छी नियूज है लेकिन ओवराल अगर हम देखें तो ये मैच 6 को दिखाई दे रहा है बहुत अच्छी तरह इसका अंदाजा भी लगाया जा रहा है और ये जो बुज करती रही है पीपल्स पार्टी की तो फिर वो किस स्टेज पर आकर इस फैसले की मखार्फ़त करेगी बड़ा एक अच्छा लफ इस्तमाल किया जाता है बड़ी अच्छी एक इसक्छा है कि जी स्यासत में कोई चीज हर्फे आखिर नहीं है इसे कहते हैं जूट इसके मफू जर्दारी साथ की अफजमात है वो पीपल्स पार्टी काम और जर्दारी पार्टी ज्यादा बन चुकी है उसकी से कोई गिला शिक्वा नहीं है लेकिन पाकिस्तान तेरी के इंसाफ जेश्ची की बात कर रही थी और कह रही थी कि हम यह चले वे कार्फूशे से यह यह पु जरूरती नहीं है इसमें हंडर्टी से इसको आप 110 पी से आर्ट्रेडिंग जैवो संजएं और जिके यह आर्ट्रेडिंग का तो आगाज बहुत पहले चुछा था था यह थी बिल्कुल और गूंच अबे बे सुनाई दे रही है जी बहुत शुक्रिया डॉक्र सज्जाद बुखारी आप हमारे साथ मوجود थे अपना तज्जिया पेश कर रहे थे आपको बता रहे हैं के सेनिट का राचा कौन होगा राचा सफरुल हक होंगे या फिर साजिद जो सादिक संजरानी बनेगे शेहन शाह बस चार बज़े का इंति ला फिर सादिक संजरानी बनेगे शेहन शाह इसका इंतिजार जो है वो खत्म होने वाला है चार बज़े इसका फैसला आ जाएगा मुतहदा उपोजिशन अपने अपने डेपटी भी सामने ले आए जबके सलीम मांडी वाला और उस्मान काकर में सख्त जंग छिडगई नामजद कर दिया था और नवाज शरीफ ने इतहादियों को डेपटी चेर्मेन मंतखब करने का इक्तियार दे दिया और उस्मान काकर डेपटी चेर्मेन के लिए नामजद कर दिया गए आपको बताएं के सैनेट कीचेर का म्यूजिकल खेल बस कुछ ही गंटों तक खत्म ह होने वाला है आखरी ओवर जो है वो जारी है जबके बावन मंतखब राकी ने हल्फ भी उठा लिया था आज और इस हागडर लंदन बैठे रहे थे चार बज़े खुफिया राए शुमारी होगी और उससे वाज़े हो जाएगा के मुकदर का सिकंदर कौन होगा इसका फैस इमानवी वाला और उस्मान काकड में सक्त जंग हो गई आज ये फैसला हो जाएगा के चेर्में सेनेट और डेपटी चेर्में सेनेट कोन होंगे आपको बताएं कि ये जो है डॉक्टर साहिब ने भी हमें बताया जो हमारे साथ मौजूद थे एंकर परसन उनका भी यही कह देती है और देखना ये है कि जिस तरह सेनेटर्स बिके थे उसी तरह होड्स ट्रेडिंग फिर से होगी या नहीं एमक्यम के अरकीन ने भी सादिक संजरानी को वोट देने का एलान कर दिया अवलोचिस्तान के अवाम का हक हम नहीं मारेंगे चेर्में सैनिट यहां से होना चाहिए हम सच के साथ हैं ये कहना है एमक्यम के अरकीन का उन्होंने कहा कि हम सादिक संजरानी को वोट देंगे इस संसिनी खेज होगा मुताहिदा अपोजिशन ने 69 और हकूमत ने 52 स्कोर का दावा कर दिया खुफिया राइशमारी में बाजी पलट भी सकती है आप आवे आप अच्छे में आप गोना आएगा आपको बतारें के 52 अरकान ने शेरवानिया पहन ली है हलब भी उठा लिया है कस्में भी खाली है वादे भी कर लिये मैच संसिनी खेज होगा कौन बनेगा सैनिट का राजा राजा बनेगे सैनिट का राजे या फिर सादिक संजरानी बनेगे शेहनचा इस हावाले से मुधहदा अपोजीशन ने 69 और हकूमत ने 52 स्कोर का दावा भी कर दिया खुफिया राज़वारी में बाजी पलट भी सकती है आपको बताएं कि 52 अराकी ने शेरवानिया पहन ली जबके हल्फ भी उठा लिया गया कस्मे भी खा ली गई और वादे भी कर लिये गए जबके मैच संसनी खेस हो गया मतहदा अपोजीशन ने उनसच और हकूमत ने 52 स्कोर का दावा कर दिया खुफिया राज़ शुमारी में बाजी पलट भी सकती है अब को बतारें कि सेनिट के नो मतखब अकावन सेंटर्स ने हलफ उठा लिया सरदार याकूब खान ने तमाम नो मतखब अरकान से हलफ लिया जबके साविक वजीर खजाना इस हाथ डार बैमारी के बाएस बेरोने मुलक होने की वज़ा से हल बरदारी में शरीक ना हो सके परिलिम्ट के वाने वाला के नो मतखब अकावन सेंटर्स ने हलफ उठा लिया सरदार याकूब खान ने तमाम नो मतखब अरकान से हलफ लिया जबके साविक वजीर खजाना इस हाथ डार बैमारी के वाईस इस हलफ बरदारी की तकρίब में शिर्के ना कर सके सेंटर्स की हल्फ बर्दारी की तकरीब का इजलास मुल्त भी कर दिया गया जबके आपको बताएं के चेर्मेन और डेपटी चेर्मेन सेनट के इंतखाबात के लिए इजलास शाम चार बजे दोबारा शुरू होगा मुस्लिमी गनून ने राजा जफर अलान भी कर दिया जबके आपको बता रहे है के बावन अराकी ने शेर्वानिया पहली हल्फ भी उठा लिया कस्मे भी खाली और वादे भी कर लिये मैच जो है वो तो संसरी खेज हो गया मतहदा अपोजिशन ने उनसर्ट और हुकूमत ने बावन स्कूर का एलान कर दिया जबके खुफिया राई शुमारी में बाजी जो है वो पलट भी सकती है इस अवाले से हमारे साथ नुमाइंदा रोयल नियूज इसहार खान न्याजी मौजूद है जी इसहार बताईएगा कौन बनेगा सैनिट का राजा अपोजिशन ने उनसर्ट और हुकूमत ने बावन स्कूर का दावा कर दिया यहां मतज़ाद दावे तो मुझूद हैं लेकिन बावन अरकान में से एकावन ने आज हल्फ लिया है इसहागदार बिमारी की वएसे बेस नहीं हो सके लेकिन इस वक्त जो बाड़ी लेंगवेज है हुकूमरान जमात की वो कोई ऐसी नजर नहीं आरी जिसे उनके चेरों पर खुशी के आसार हो और सादक संजरानी का नाम इस वक्त इवानों में गुंज रहा है हॉर्स ट्रेडिंग की जो आवाजे थी वो बेल्ट के फैसले के बाद वाजे हो जाएंगी जी बहुत शुक्रिया अज़ार खान न्याजी आप हमारे साथ मौजूथ है आपको बताते चलें के बावन अरका ने शेरवानिया पहनली हलप भी उठा लिया किसमे भी खा लिए वादे भी खा लिए मैच संसनी खेज होगा आगे आपको बताएं के बलोचिस्तान के अवाम का हक नहीं बारेंगे चेर्मेंट सैनेट यहां से होना चाहिए हम सच के साथ है MQM के अरकीन ने सादिक संडरानी को वोट देने का एलाम कर दिया मतहदा अरकीन की वज़ियाला बलोचिस्तान के साथ प्रेस कानफरेंस भी की गई अब्दुलकुदूस बजिंजो का MQM को थैंक यू भी कहा गया आपको हम ख़बर से अगाह करें आपको बताए के बलोचिस्तान के अवाम के साथ है और उनका हक नहीं मारेंगे चेर्में सेनेट जो है वो बलोचिस्तान से ही होना चाहिए हम सच के साथ है MQM के अरकीन ने सादिक संडरानी को वोट देने का एलाम कर दिया अरकीन की बलोचिस्तान के साथ प्रेश कॉनफरन्स अब्डुलकदूस बेजंजो का MQM को फैंक यू भी आपको बताए के अब्डुलकदूस बेजंजो ने MQM को फैंक यू बोल दिया और कहा के बलोचिस्तान के अवाम का हक नहीं मारेंगे चेर्मेंट सैनेट यहां से होना चाहिए हम सच के साथ है MQM के अराकीन ने सादिक संजरानी को वोट देने का ऐलान भी कर दिया और मतहदा अराकीन की वजिर्याला बलोचिस्तान के साथ प्रेस कांफरेंस अब्दुलकदूस बजिंजो का MQM को थेंक यू आपको बता रहे हैं कि अबलोचिस्तान के अवाम का हक नहीं मारेंगे चेर्मेंट सैनेट यहां से होना चाहिए हम सच के साथ है MQM के अराकीन ने सादिक संजरानी को वोट देने का ऐलान कर दिया मतहिदा रकान की वजिर्याला वलोचिस्तान के साथ प्रेस कांफरेंस अब्दुलकदूस बजिंजो का MQM को थेंक यू आपको बता रहे हैं कि MQM कि इस पलडे में अपना वोट डालने जा रही है उन्होंने कहा के बलोचिस्तान का सैनिट का चेर्मेन होना चाहिए इस हवाले से उन्होंने कहा के अवाम जो बलोचिस्तान के हैं उनका हक नहीं मारेंगे चेर्मेन सैनिट यहां से होना चाहिए हम सच के साथ है मुतहिदा अराकीन की वजीर अला वलोचिस्तान के साथ प्रेस कांफरेंस अब्लकदूस बजिंजो जो के वजीर अला वलोचिस्तान है उन्होंने एमक्यूम के अराकीन को थैंक्यू भी कहा वलोचिस्तान के अवाम का हक हम नहीं मानेंगे ये कहना था MQM के रहनमाओ का खालिद मक्बूल सदीकी भी आप देख सकते हैं बलोचिस्तान के वजिरियाला के साथ मौजूद है और उन्होंने कहा के चेर्मेंट सैनिट यहां से होना चाहिए बलोचिस्तान से होना चाहिए इसी हवाले से हमारे साथ तज्जियाकार अब्दुलबासित खान मौजूद है अब्दुलबासित खान साथ बताईएगा के बलोचिस्तान के जो अरकीन है उनकी हमायत की है MQM की जानिब से क्या तफसीलात हैं क्या कहेंगे आप देखिए मैं समझता हूँ के इस वक्त जो बलोचिस्तान से उमिद्वार साथिक सज्जानी साथ खड़े हुए है एक तो ये बात तैश्टा है के एक चुटे सुबे की आवाज है ये और सिसले में जो एक ऐसास महरूमी पाया जाता है कोशिश की है पीबल पार्टे ने और तैरीक इनसाफ ने कि उस पर उसको एड्रेस किया जाए और छोटे सुबे की बात भी की जाए दूसी बात आप देख रहे हैं कि इस वक्त जो है जो जो नवाजशी साब जो एक स्टान सपनाया हुआ हुए है कि इंटाई स्टेबलिशमेंट खिलाव अधिया के खिलाव जो ब्यान बाज़िश चल रही है उसके लिए ये सब पार्टियां समयती है कि मिया साभ को एवाइड करना चाहिए और ऐसी पार्टियां जो मौत्सिल हैं और इसको पर चाहती है कि डेमोक्रिटिक निजाम को आगे चलना चाहिए और इंत्शार ना पहले इस से लिए कावश है जिसमें उनके पार्टी के अमीदवार को ना ख़ड़ा किया रिए अच्छा बासी साथ क्या कहते है आपके पीपल्स पार्टी और पीटी आई का इतहार जो है वो साधिक संजरानी को जिता पाएगी जी बेशन कोई तो मैं पामिस तो नहीं हूँ लेकिन मुझे अमीद लग रही है जो मैंने बाड़ी लेंग्वीज देखी थी नवाश्री साहब की जो मशायदुल्ला साहब ने जब राजा जपर रख को मुज़ारा किया था तो उसकी बाड़ी लेंग्वीज से ये बात ख कोर का दावा किया आप समझते हैं कि जो उपोजिशन है वो एक मश्बूत पिलर की हैसिया से सामने खड़े हो पाएगी देखिए एक चीज तो ये है कि इस वक्ते एम्टियम ने भी कमस्दम सेनेट के चेर्मेंट की हद तक हकूमत की फिवर कर दी है और पकिया पार्टी हल के जो खालिद मखूल सदीकी हैं वो कहते हैं कि सिंद्ध की तबाही की जिमादार पिपल्स पार्टी है इस महज़ पर इस तरह का बियान क्या सैसी हैसियत होगी इस बियान की इस प्रप्वल इनिज़ामी चीजन से इलिदा कर दिया गया है और उनकी चुकर शिक्त सो रेखते में वी प्रटी का हाथ देखते हैं इसलिए वो समझती हैं कि उनका बयान उनकी एक जास्यासाइज के वह इस बारे में बयान देखे हैं अच्छा अबासि. आपज़ और द तक तो कुसे ही कहा जा सकता और पाकिस्तान में तो जाता कि हर चीज मुंकिन है लेकिन जैसे आप देक रहे एंगे पिस्धिता हो। हरा दित भा दित था है या उनका केंडिड आयत है तो यobjectा बहुत बढ़ा सर्प्राइस होगा बहुत друз फूर्प्रिया अपने हमें टाइम लिया और पिपल्स पार्टी के साथ हम नहीं चल सकते हैं। देने का ऐलान कर दिया। पिपल्स पार्टी है। बुलेटन में वक्त हुआ एक शौट ब्रेक का। हमारे साथ हीगा। हुआ उएएएएएएए आ ब्रेक का वक्त हुआня हुआ यूएएएएएएएएएएएएएएएएए झाल झाल